जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों अगर आप भी एलपी और टेक्नीशियन के अभ्यर्थी हो तो दोस्तों आपको इंतजार होगा कि सीबीटी टू का रिजल्ट कब आएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका इंतजार खत्म हो चुका है। सीबीटी टू का दोस्तों रिजल्ट है वो कल देर रात को अनाउंस कर दिया गया। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो रेलवे ग्रुप जो एलपी और टेक्नीशियन का जो रिजल्ट था दोस्तों, उसमें आपकी अलग अलग कट ऑफ है वो कितनी गई है, साथ में कितने अभ्यर्थियों को पास किया गया सीबीटी टू में। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो ऑफिशियली दोस्तों मैं सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। साथ में दोस्तों इंपॉर्टेंट जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी जरूर जरूर शेयर कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल जरूर जरूर सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर ले, ताकि दोस्तों आपको जैसे ही कोई न्यू नोटिफिकेशन या न्यू रिजल्ट आता है तो हम सबसे पहले आपको अपडेट करवाते रहते हैं। तो चलो दोस्तों देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं एलपी और टेक्नीशियन का जो हाल ही में दोस्तों सीबीटी टू का रिजल्ट देर रात को अनाउंस किया गया उसकी कट ऑफ देखते हैं। दोस्तों कट ऑफ अगर हम देखें तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो, click here to view normalise cut off marks of second stage CBT for the candidate short list for computer based aptitude test. मतलब दोस्तों आपकी जो कट ऑफ आई है वो नॉर्मलाइज कट ऑफ है, मतलब नॉर्मलाइजेशन के बाद की कट ऑफ है। साथ में दोस्तों सभी अभ्यर्थियों के अपने स्कोर कार्ड है वो भी डाल दिए गए, मतलब आपके नॉर्मलाइजेशन के बाद पहले कितने नंबर थे और नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपके कितने नंबर तक बढ़े हैं, सारी दोस्तों अपडेट है वो आरआरबी ने ऑफिशियली दोस्तों अनाउंस कर दिया। सबसे पहले हम कट ऑफ देखते हैं RRB भोपाल की। तो भोपाल की अगर दोस्तों आप जैसे ही कट ऑफ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने एक आपका कट ऑफ है उसका जो नोटिस है वो डाउनलोड होकर आपके सामने आने वाला है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो ये डाउनलोड हो चुका है। दोस्तों अब मैं बता देता हूँ आपको। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले हम भोपाल की एलपी और टेक्नीशियन की जो कट ऑफ देखते हैं नॉर्मलाइज, आप यहाँ खुद देख सकते हो दोस्तों normalisation normalise cut off marks second stage computer based test CBT two for the post of assistant loco pilot against C N एक दो हज़ार अट्ठारह। तो सबसे पहले असिस्टेंट लोको पायलट की जो कट ऑफ है दोस्तों उसके बारे में बात करें तो अनरिजर्व की आपकी कट ऑफ गई दोस्तों sixty four point six four one eight four आपकी कट ऑफ गई है। मतलब दोस्तों अनरिजर्व की जनरल की बात करें तो जनरल की असिस्टेंट लोको पायलट की 64 कट ऑफ गई है और एससी की 49 कट ऑफ गई है और एसटी की 40 मतलब 40 आपकी कट ऑफ गई है, ओबीसी की सत्तावन है और अनरिजर्व जो एक्स सर्विस मैन है दोस्तों उनकी बात करें तो उनकी कट ऑफ इकतालीस गई है और ओबीसी एक्स सर्विस मैन है उनकी भी इकतालीस ही गई है। तो दोस्तों ये जो मैंने कट ऑफ आपको बताई है ये एलपी की है, असिस्टेंट लोको पायलट की कट ऑफ है जो भोपाल जोन की है दोस्तों देर रात को जारी की गई। अब दोस्तों हम देखते हैं सिकंदराबाद की, सिकंदराबाद की कट ऑफ कितनी गई। अब दोस्तों मैं सबसे पहले बता दूं आपको भोपाल के बारे में। भोपाल के में लगभग आठ हज़ार के लगभग अभ्यर्थियों को अगले एग्जाम के लिए पास किया गया, मतलब साइको के लिए आठ हज़ार के लगभग अभ्यर्थियों को इसमें पास किया गया सीबीटी टू में। अब हम बात करते हैं दोस्तों सिकंदराबाद की।
तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं हम RRB सिकंदराबाद है उसकी ऑफिशियली दोस्तों उस साइट पे आ चुके हैं। दोस्तों अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कट ऑफ की। जी हाँ दोस्तों, एलपी की जो कट ऑफ है सेकंड स्टेज जो सीबीटी टू है उसकी कट ऑफ कितनी गई है। तो दोस्तों आप जैसे इसके नीचे जाओगे तो आपको लिंक मिलेगा कि जो सीबीटी टू है उसकी कट ऑफ। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो normalised cut off marks of second stage CBT for the candidate short list for computer based aptitude. जी हाँ दोस्तों, ये भी आपका देर रात्रि को जो रिजल्ट है वो अनाउंस कर दिया गया है दोस्तों। तो आप जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपकी सेकंड स्टेज की जो कट ऑफ है दोस्तों, नॉर्मलाइज कट ऑफ आपकी आपके सामने डाउनलोड होके सामने आने वाली है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो रेलवे की जो ऑफिशियली दोस्तों जो कट ऑफ है नॉर्मलाइज आपकी कट ऑफ है RRB सिकंदराबाद उसकी जारी कर देगी। अब सबसे पहले कट ऑफ की बात करते हैं दोस्तों, हम यहाँ आप देख सकते हो normalise cut off marks of second stage CBT for the candidate short list for the computer based aptitude test for the post of assistant loco pilot. तो दोस्तों सबसे पहले हम जो असिस्टेंट लोको पायलट की बात करें तो अनरिजर्व की आपकी जनरल की बात करें तो जनरल की आपकी fifty nine point nine six seven one eight आपकी कट ऑफ गई है, मतलब उनसठ आपकी आपकी कट ऑफ गई है। अगर एससी की बात करें तो एससी की इकतालीस आपकी कट ऑफ गई है, एसटी की चौंतीस गई है और ओबीसी की बावन कट ऑफ गई है। और अनरिजर्व एक्स सर्विसमैन की बात करें दोस्तों, जनरल एक्स सर्विसमैन की तो आपकी कट ऑफ चालीस नंबर गई है। और एससी एक्स सर्विसमैन की बात करें तो तीस नंबर कट ऑफ गई है और ओबीसी एक्स सर्विसमैन की बात करें तो तीस पॉइंट फाइव एट फोर टू आपकी कट ऑफ गई है। तो दोस्तों यह है सिकंदराबाद की कट ऑफ है दोस्तों, ऑफिशियली कट ऑफ जारी कर दी गई है, सभी की लिस्ट भी जारी कर दी है, जो क्वालिफाइड कैंडिडेट है उनकी भी लिस्ट दोस्तों जारी कर दी गई है। सेकंड जो आपका आगे का जो एग्जाम होने वाला है, जैसे कि एलपी में साइको होगा आपका असिस्टेंट लोको पायलट में, तो उसकी भी लिस्ट जारी कर दी गई। तो आप अपने जोन से आप अपनी लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हो। अगर आपके इतने नंबर तक बन रहे हैं दोस्तों नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ के बाद में, और आपके सभी का स्कोर कार्ड है वो भी ऑफिशियली जारी कर दिया गया है। नॉर्मलाइजेशन के पहले आपके कितने नंबर थे और नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपके कितने नंबर बढ़े हैं और आगे के स्टेज के लिए आप क्वालिफाइड है या नहीं है, ये भी दोस्तों ऑफिशियली नोटिस डाल दिया गया। आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल के आप अपना नंबर चेक कर सकते हो। साथ में दोस्तों अगर अदर कोई जोन की अगर आपकी कट ऑफ और रिजल्ट आता है एलपी और टेक्नीशियन से रिलेटेड, तो हम सबसे पहले आपको वीडियो लेके आएंगे दोस्तों। तो आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि दोस्तों जैसे ही कोई रिजल्ट आता है तो हम सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। तो चलो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।